नमस्कार and welcome to Sansarik Buddha. नया साल आ रहा है, आप नए बन रहे हो कि नहीं? आज थर्टी फर्स्ट दिसंबर है और साल का अंत हो रहा है, तो सोचा कि एक छोटा सा वीडियो बनाया जाए सब लोगों के लिए। देखिए, जीवन में कई नए साल आए होंगे, ऐसे कई थर्टी फर्स्ट आपने मनाए होंगे। कैलेंडर के पन्ने पलटते रहते हैं, साल दर साल बदलते रहते हैं। क्या आपका जीवन में बदलाव आया है कि नहीं? क्या आपने खुद को बदला है कि नहीं? सबसे बड़ा प्रश्न तो आपके लाइफ में यह होना चाहिए। हम बहुत खुशी मनाते हैं इस नए साल की, धूमधाम से पार्टी करते हैं, एक दूसरे को विश करते हैं, अच्छा खाते हैं, अच्छा पीते हैं। जब एक तारीख आती है, जीवन फिर उस तरह से शुरू हो जाता है। क्या जीवन में कुछ बदलने की इच्छा होती है? और ये इच्छा इतनी तीव्र थर्टी फर्स्ट तक क्यों होती है? रेजोल्यूशंस बनते हैं, कई सारे रेजोल्यूशन टूटते हैं, ऐसा क्यों होता है? क्यों हमारी जो विल पावर है, हमारी इच्छा शक्ति है, इतनी इतनी क्षीण हो जाती है? और जब जब कोई नियम बनाते हैं और जब वो टूटता है तो कहीं ना कहीं अंदर घात भी होता है। अपने सामने अपनी खुद की जो रिस्पेक्ट है, अपनी जो डिग्निटी है, वो कम हो जाती है। कई बार लोगों के सामने भी हो जाती है। कई बार लोगों के सामने हम घोषणा भी कर देते हैं कि मैं आज से ये नहीं करूंगा। हफ्ते, दो हफ्ते, शायद महीने भर के बाद फिर वही कहानी शुरू। तो ऐसा क्यों होता है हमारे जीवन में कि मौसम बदलता है, रुत बदलती है, साल बदलते हैं, लेकिन हम नहीं बदलते? ऐसा क्यों होता है? आपने कई लोगों को देखा होगा ऐसा, या शायद आप ही कोई ऐसे इंसान हैं जो नहीं बदल रहे हैं। तो जब भी कभी हम प्रोकास्टिनेट करते हैं, यानी जब कोई चीज को हम अब से ऐसा करेंगे उस पर टालते हैं, तो इसका मतलब ये होता है कि हम वो करना चाहते ही नहीं है। डीप विद इन कहीं हम चाहते हैं कि बस थोड़ा समय और मिल जाए ये करने के लिए। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर आप एक स्मोकर हैं, आप अल्कोहलिक हैं, आप बहुत झूठ बोलते हैं, आप गैम्बलिंग करते हैं, आप एक चीटर हैं, आपके लाइफ में कई ऐसे मोमेंट्स आते हैं कि आप ऐसा कुछ करके फिर गिल्ट में जाते हैं और कहते हैं कि अब इस दिन से मैं ये नहीं करूंगा। आप नॉनवेज खाते हैं और आप सोचते हैं कि अब से नॉनवेज मैं छोड़ दूंगा। तो आपके जीवन में कई ऐसे ऐसे प्रसंग आए होंगे जहां पर आप कस्में, वादे, रेजोल्यूशन सब करके हार चुके हैं। तो सबसे पहली बात मैं आपको यह बताना चाहूंगा, इस न्यू ईयर कोई रेजोल्यूशन मत बनाइए। Don't make any resolution. Resolution is also one kind of procrastination. मैं एक तारीख से ये काम नहीं करूंगा, क्यों मैं आज अभी इसी वक्त डिसाइड करूं कि मैं ये काम नहीं करूंगा? ऐसा क्यों नहीं?
एक दिन और करने का जो मज़ा है वो क्यों लेना चाहते हैं आप? उस मज़े ने आपको एक पल का तो मज़ा दिया, उसके बाद ज़िंदगी भर की जो सज़ा आपको मिलती है वो क्या? समाज के सामने तो आपको धिक्कार मिलता ही है, फैमिली के सामने तो आपको इंसल्ट होती ही है, लेकिन जो अपनी नज़रों में आप गिर जाते हैं वो क्या? तो सबसे पहला रूल जो मैं आपके सामने शेयर करना चाहता हूँ वो है लिव गिल्ट फ्री लाइफ। अपनी लाइफ को बिना किसी गिल्ट के जिए। जैसे अगर मान लीजिए आप अल्कोहल पीते हैं, स्मोक करते हैं, गैम्बलिंग करते हैं, जब आप गिल्ट में होते हैं तो दोनों का मजा आप ले नहीं पाते। जिस क्षण आप उसको एंजॉय करते हैं, हर बार बैक ऑफ द माइंड ये चलता है कि आप गलत कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं। तो गलत का जो भाव होता है वो आपको ना प्रेजेंट में एंजॉय करने देता है और आने वाले समय में डेफिनेटली वो आपको और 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 दुख देता है। तो जब लगे आपको, जिस क्षण लगे कि अब ये चीज बहुत हो गई, उसी क्षण उसको छोड़ दीजिए। और बिल्कुल बिल्कुल ये मत सोचिए कि वो बिना किए आपका जीवन बेरंग और, और रसहीन हो गया है, मत सोचिए ऐसा। जीवन में बहुत खूबसूरत रस है, बहुत सुंदर है दुनिया, लेकिन देखने वाले की दुनिया वहीं पे आके संकुचित या छोटी हो जाती है। एक गैम्बलर की दुनिया गैम्बलिंग तक सीमित है, अल्कोहलिक की दुनिया अल्कोहल तक सीमित है, और जो स्मोकर है उसकी दुनिया स्मोकिंग तक सीमित है। लेकिन दुनिया एक बहुत बड़ा विस्तार है, ध्यान है, समझ है, इंटेलिजेंस है, रैशनैलिटी है, इतना कुछ जानने के लिए पड़ा है और हम अपने जीवन को इस छोटे से संदूक में बंद करके सोचते हैं कि बस यही जीवन है। तो कृपा करके इस न्यू ईयर से अपने आप में एक बदलाव लाइए। सिर्फ कैलेंडर बदले ये मत मानिए, अपने आप को बदलिए। और एक बात मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं, जो आपकी एनर्जी है, जो आपकी पावर है, जो आपका उत्साह है, उसे कभी लो मत कीजिए। ये आपकी बहुत यूनिक वाइब्स हैं, आपकी यूनिक एनर्जी है। उसके लिए आपको कभी भी गिल्ट या कभी भी शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं है। आप अपने आप को धीरे-धीरे स्टेप बाय स्टेप रिफॉर्म करते रहिए, धीरे-धीरे ही सही अपने आप को डेवलप करते रहिए। तो कुछ ऐसे एरियाज हैं जहां पर आपको काम करना चाहिए, बिल्कुल काम करना चाहिए। आपको अपना इमोशनल कोशेंट जो है उसको इंप्रूव करना चाहिए। आपके पास इमोशनल इंटेलिजेंस होना चाहिए। हर जगह बह जाना, हर जगह बिछ जाना, हर जगह इमोशनली ट्रॉमा झेलना या ट्रॉमा देना, ये आपके लाइफ में नहीं होना चाहिए। You need to be very very stable when it comes to emotions, very important. दूसरा, आपको आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल्स है उस पर काम करना चाहिए। You need to be very good in communication, ये आपका दूसरा एस्पेक्ट होना चाहिए। और तीसरा, अगर आप अपने जीवन में ध्यान को उतार सके, मेडिटेशन को उतार सके, तो आपका जीवन बहुत ही ब्यूटीफुल और बहुत ही सुंदर हो जाएगा। मैं अपने ये जो पांच साल की जर्नी है उसके बारे में आपको बता सकता हूं।
मैं भी अपने कई ऐसे सिचुएशन से डील करते वक्त बहुत परेशान हो जाया करता था। Some time I was going through short temper problem also. So मैंने समझा कि जब आप लाइफ को देखते हो, समझते हो, तो आपको मालूम पड़ता है कि कोई भी चीज इंपॉर्टेंट नहीं है। आपकी सेल्फ, आपका सेल्फ इंपॉर्टेंस, आपका सेल्फ डेवलपमेंट बहुत जरूरी है। तो जब आप अपने आप को डेवलप करते हो, अपने माइंड को डेवलप करते हो, तो ऑटोमेटिकली आपके जीवन में जो कचरा है वो हटते जाता है। अगर आप अकेले भी रह जाओ तो ये बहुत ही खूबसूरत बात होगी आपके लिए, क्योंकि अकेला होना ये भी बहुत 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 कम लोगों को मिलता है। मैं अकेले से अकेलेपन की बात नहीं कर रहा हूं, मैं तन्हाई की बात नहीं कर रहा हूं। अकेलेपन से मतलब होता है I am happy with my own company. You should be so happy, you should be so so lucky that you got this. हर बार अकेले होते लोगों को कॉल कर देना, मैसेज कर देना, लोगों से मिलने के लिए मरे जाना, ये आपको बंद कर देना चाहिए। किसी से भी अटैचमेंट आपके लाइफ में केवल और केवल दुख को आमंत्रित करेगा और कुछ नहीं। अपनी फैमिली के साथ समय बिताइए, अपने आप को टाइम दीजिए। अपना सर्कल जितना छोटा होता जाए उतना अच्छा है। एक इंग्लिश की बहुत अच्छी कोटेशन है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। The one who is friend with everyone it's actually no one's friend. तो अगर आपके आसपास कोई आपको दिखता है जो बहुत फ्रेंडली है, सबके साथ दोस्त है, हमेशा ग्रुप में घिरा हुआ होता है, वो सबसे सबसे नाकारा इंसान होता है। उसके जीवन में एक्चुअली कुछ होता ही नहीं, एक खालीपन होता है। तो क्यों अपने जीवन को ऐसे खालीपन से भरना चाहते हो? जीवन में एक दोस्त हो, एक गुरु हो, एक मानने के लिए हो, काफी है। अगर आपका वो लाइफ पार्टनर हो तो उससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। तो इस न्यू ईयर, इस आने वाले 2024 में अपने जीवन में कुछ रिफॉर्म्स लाइए, कुछ बदलाव लाइए, अपने आप में एक ऐसा बदलाव लाइए कि जहां भी आप जाएं वहां खुशियां बिखेरते हैं, वहां पे आप खुशबू बिखेरते हैं। एक ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल एनवायरनमेंट क्रिएट कीजिए। तो हर इंसान अगर इस तरह का होता जाएगा तो हमारा समाज ऑटोमेटिकली ब्यूटीफुल हो जाएगा। छोटी छोटी चीजें आप बदलिए, जैसे जब आप गाड़ी चलाते हैं, दिखता है कि कोई गाड़ी को रिवर्स कर रहा है, कोई रुक जाइए, उसे जाने दीजिए, उसे कोई जल्दी नहीं है हॉन्क करने की, उसे ट्रबल करने की। कभी लगता है कि कोई फंसा हुआ है, जाइए उसकी हेल्प कर दीजिए। कोई अगर आपकी गाड़ी को खरोच लग जाती है तो उतर के झगड़ा मत करिए, जाने दीजिए उसे, कोई बात नहीं। हर इंसान अपने अपने नर्क में जी रहा है, हर इंसान की अपनी एक कहानी है। उसके जीवन में वो इतना ट्रबल है, आप जब चिल्लाते हो तो आप दिखाते हो कि अपना जो ट्रबल है आप उस पर वेंट आउट करते हो। कभी हो सकता है कि वो आप पे वेंट आउट करे, कोई बात नहीं।
Let it be. So थोड़ा लाइफ को लाइट लेना सीखिए। इस न्यू ईयर अपने लाइफ को, अपने आप को एक लाइटनेस दीजिए, एक हल्कापन दीजिए। ये आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव लाएगा। और हो सके तो अपनी जो जो एनर्जी है वो वहीं पे आप जाया कीजिए या वेस्ट कीजिए जहाँ से वो सेम टाइप की एनर्जी आपको रेसिप्रोकेट होती है या रिफ्लेक्ट होती है। बेकार के झमेलों में पड़िए मत। लाइफ एक्चुअली बहुत छोटी सी होती है, बहुत छोटी सी, उसको जीने का तरीका बहुत बड़ा हो सकता है, तो कृपा करके उस पर काम कीजिए। सो, और कभी भी आपको लगता है कोई ऐसा स्किल, कोई ऐसा एरिया जहाँ पे आप लैक करते हैं, उसे ओवरकम कीजिए। कोई फियर है उसे ओवरकम कीजिए। अल्टीमेटली सब कुछ तो माइंड का ही तो खेल है। इस माइंड को वश में कीजिए, इस मन को वश में कीजिए, आपका जीवन धीरे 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 देखिए आपके वश में आना शुरू हो जाएगा। आप आप ये खूबसूरत दुनिया को एंजॉय करेंगे, फ्लावर्स को देख के मुस्कुराएँगे, पक्षियों की आवाज सुन के आपके कानों में मधुर संगीत घुल जाएगा। बहुत मजा आएगा आपको जीवन जीने में। साइकिलिंग कीजिए, स्विमिंग कीजिए, मजे लीजिए इस जीवन का। बहुत छोटा सा यूथ है आपके पास, आपकी जवानी, जो धीरे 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 सरक रही है। फिर बुढ़ापा आ जाएगा, फिर आप हमारे आसपास के बूढ़ों को देख ही रहे हैं कितने फ्रस्ट्रेटेड हैं, क्योंकि वो जीवन भरपूर जी ही नहीं पाए हैं। जब जी ही नहीं पाए हैं तो क्या कहेंगे। मुझे एक बहुत प्यारी सी कहानी याद आती है। मैं एक फ्यूनरल में गया था, तो वहां पे एक अराउंड 97 इयर्स के इंसान की डेथ हो गई थी। तो आसपास के लोग बातें कर रहे थे। एक ही बात मैंने सुनी, उसने कहा बहुत भरपूर जीवन जिए हैं ये, बहुत भरपूर जीवन जिए हैं ये। मैंने पूछा जरा भरपूर जीवन का डेफिनेशन क्या होता है बताइए। वो बोलते हैं पता नहीं, पर हमें लगा कि भरपूर जीवन जिए हैं। भरपूर जीवन जीना लोग जानते ही नहीं है, उन्हें लगता है कि वो भरपूर जीवन जीते हैं। सुबह उठे, काम पे गए, सैलरी लिए, सैलरी फूंक दिए, कुछ बचा लिए, ये जीवन नहीं है। जीवन इससे बहुत बड़ा है, उसे जीने की कोशिश कीजिए। भरपूर जीवन का मतलब है जीवन को समग्र रूप से समझ लेना, उसके इंसाइट को जान लेना, मजा लेना उसका, यही जीवन होता है। और प्लीज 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 एक बात हमेशा याद रखिए, आप अपनी एनर्जी वहीं जाया कीजिए, वेस्ट कीजिए या इन्वेस्ट कीजिए जहां से उसी प्रकार की एनर्जी आपको मिलती है। वरना आप अपना समय, अपनी एनर्जी, अपना रिसोर्स, इवन अपना कीमती माइंडसेट भी वेस्ट करेंगे। सो, आज के लिए इतना ही, और आप सबको नए साल की बेहद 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 शुभकामनाएं and a very happy new year to everyone. Bless you all and be rational, be logical, तार्किक रहिए और जीवन में हमेशा हमेशा तर्क के लिए जगह बचाइए। धन्यवाद।